तो स्वागत है आपका डियर स्टूडेंट। तो कैसे हैं आप लोग? चलिए आज हम आपको बताएंगे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो आपके जीके के क्वेश्चन है, साथ में जो आपके पॉलिटी के क्वेश्चन है, मतलब india gk हो गए, पॉलिटी के हो गए, साथ में करंट अफेयर के, तो कुछ मिक्स क्वेश्चन आज हम आपको इस क्लास में कराने वाले हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराएंगे अपन, तो वीडियो को बिना किसी स्किप के आपको एंड तक देखना है, ठीक है, जिससे आपकी जो एग्ज़ाम है जो कि आ रही है तो वो अच्छे से क्लियर हो पाए, ठीक है। इनमें से जो भी क्वेश्चन हम बताएंगे मोस्ट मोस्ट होंगे, ठीक है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल, तो यहाँ पर आपका जो है पहला क्वेश्चन होगा, भारतीय संविधान के अनुसार अपशिष्ट विषय पर कानून बनाने की शक्तियाँ किसके पास होती है? भारतीय संविधान के अनुसार अपशिष्ट विषय पर कानून बनाने की शक्तियाँ किसके पास होती है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी संसद, ऑप्शन डी राज्य। फटाफट से जो है आप कमेंट करो कि भाई भारतीय संविधान के अनुसार अपशिष्ट विषय पर कानून बनाने की शक्तियाँ जो है कि किसके पास होती है। क्या वो ऑप्शन ए है या बी है या सी है डी है? फटाफट से जो है कमेंट करो भाई, क्या होगा, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद, राज्य, ठीक है। जल्दी से जल्दी कमेंट करें, ठीक है। चलिए बिल्कुल, जिनको आता है वो नीचे कमेंट करते, ठीक है, जिन्हें नहीं आता वो देख ले। ओके बिल्कुल, चलिए हम बता देते हैं जो है इसमें है ऑप्शन सी संसद। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। भारत के संविधान में कितने भाग है? जो भारतीय संविधान है उसमें कितने भाग है? ऑप्शन ए बाईस, बत्तीस, बयालीस, बावन। फटाफट से कमेंट करो ए बी सी डी, ठीक है, क्या होगा जल्दी से जो है कमेंट करो भाई, क्या होगा, option A B C D, ठीक है, फटाफट से जो है कमेंट करो। चलिए बिल्कुल हम आपको बता देते हैं इसमें क्या होगा। बिल्कुल जो भाग है वो है ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए होगा। ओके बिल्कुल ऑप्शन ए है होगा, ठीक है, बाईस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के कितने अनुच्छेद है? जो भारतीय संविधान है उसमें कितने अनुच्छेद है? ऑप्शन ए एक सौ एक, ऑप्शन बी एक सौ पचानवे, ऑप्शन सी दो सौ पचानवे, ऑप्शन डी तीन सौ पचानवे। तो फटाफट से कमेंट करो डियर स्टूडेंट जो भी इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं। क्या एक सौ एक होगा, एक सौ पचानवे, दो सौ पचानवे और थ्री नाइन्टी फाइव। फटाफट से जो है प्यारे स्टूडेंट को कमेंट करो, ठीक है। चलिए चलिए फटाफट से जो है कमेंट कर दीजिए। और बाकी के जो इन स्टूडेंटों को इसका आंसर नहीं आता उनके लिए हम कमेंट कर देते हैं, बिल्कुल उनके लिए हम बता देते हैं क्या होगा। बिल्कुल इसमें होगा ऑप्शन डी, बिल्कुल जो है ऑप्शन डी तीन सौ पचानवे। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जो है आंसर आप दे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जो संविधान में किस भाग में नागरिकता का जो है प्रावधान किया गया है? संविधान के किस भाग में नागरिकता का प्रावधान किया है? Option A first, option B second, option C third, option B four. फटाफट से जो है कमेंट करो, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर, संविधान के कौन से भाग में नागरिकता का जो है प्रावधान किया गया है? फटाफट से जो है कमेंट करो। और जिन साथियों को इसका आंसर नहीं पता है बिल्कुल हम बता देते हैं, ठीक है, और जिनको पता था वो कमेंट कर दो, ठीक है। चलिए बिल्कुल हम बता देते हैं ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी सेकंड में बिल्कुल इस क्वेश्चन का आंसर है में होगा ऑप्शन बी, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, संविधान के किस भाग में मूल अधिकार दिया गया है? संविधान के जो किस भाग में मूल अधिकार दिया गया है? ऑप्शन ए भाग फर्स्ट, ऑप्शन बी भाग सेकंड, ऑप्शन सी भाग थर्ड, ऑप्शन डी भाग फोर। फटाफट से जो है प्यारे स्टूडेंट को कमेंट करो भाई, संविधान के जो कौन से भाग में मूल अधिकार दिया गया है, ठीक है। फटाफट से जो है कमेंट करो, ठीक है। जिन स्टूडेंटों को इसका आंसर नहीं पता है वो थोड़ा सा धैर्य रखे, जिनको पता है वो कमेंट कर दे, ठीक है। चलिए बिल्कुल हम बता देते हैं क्या होगा आपके जो फिफ्थ वाले क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल चलिए हम बता देते हैं, बिल्कुल आपका होगा भैया ऑप्शन सी, ठीक है, भाग थर्ड में जो है मूल अधिकार दिया गया है, ओके, मूल अधिकार दिया गया है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। संविधान के भाग फोर में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख किया गया? मूल अधिकार का तो किया नहीं जा सकता क्योंकि उसमें थर्ड का, थर्ड में हुआ है, ठीक है। नागरिकता का भी शायद सेकंड में हुआ है, और सी और या फोर में से हो सकता है। राज्य की नीति निर्देशक तत्व और संघ की कार्यपालिका। तो फटाफट से जो है डियर स्टूडेंट कमेंट करें कि भाई संविधान के, संविधान के भाग फोर में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख किया गया। इसका तो दोनों ऑप्शन तो नहीं होंगे, ठीक है, तीसरा और चौथे में से होंगे, ठीक है। तो आइडिया लगाओ फटाफट से और जो है कमेंट करो भाई क्या होगा, ठीक है, कमेंट करो क्या होगा। चलिए बिल्कुल जिन स्टूडेंटों को नहीं पता है उनको हम बता देते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलिए ऑप्शन सी राज्य के नीति निर्देशक तत्व। अब आपको पता लग गया होगा भाग फर्स्ट, सेकंड और सॉरी थर्ड और फोर, तो इनमें से आपको फोर का तो ये है राज्य की नीति निर्देशक तत्व, और उसके बाद में थर्ड का है मूल अधिकार, और जो नागरिकता वाला है वो है सेकंड। तो बस फर्स्ट का जो है आपको पता लगना बाकी है, जो कि आगे आपको वीडियो में पता लग जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में वर्णित शोधन अक्षमता और दिवाला सूची का विषय है। ऑप्शन ए संघ, ऑप्शन बी राज्य, ऑप्शन सी वैश्विक, ऑप्शन डी समर समवर्ती, ठीक है। फटाफट से जो है डियर स्टूडेंट कमेंट करें कि जो भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में वर्णित शोधन अक्षमता है और दिवाला सूची का विषय है, ठीक है। फटाफट से जो है कमेंट करो भाई डियर स्टूडेंट, ठीक है। संघ, राज्य और वैश्विक समवर्ती, ठीक है। फटाफट से जो है कमेंट करो भाई, फटाफट से जो है कमेंट करो भाई। तो जिन स्टूडेंटों को पता नहीं है चलिए हम बता देते हैं, और जिनको पता है वो नीचे कमेंट कर देना। बिल्कुल चलिए बिल्कुल हम बता देते हैं, ठीक है। इसमें होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी बिल्कुल जो है आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन डी बिल्कुल जो है राइट आंसर होगा। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में वर्णित शोधन व अक्षमता और दिवाला सूची वो है ऑप्शन डी, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में वर्णित सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता अस्पताल दवाखाने सूची का विषय। ऑप्शन ए संघ, राज्य, वैश्विक, समवर्ती। ठीक है, फटाफट जो है डियर स्टूडेंट कमेंट करें कि क्या होगा। आठ, ठीक है, भारतीय संविधान की जो है सातवीं अनुसूची में वर्णित सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता अस्पताल में दवाखाने सूची का विषय। ठीक है, फटाफट से जो है कमेंट करें। चलिए हम बता देते हैं बिल्कुल ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल जो है राज्य। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन जो है बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा प्रस्तावना में संशोधन किया गया? ऑप्शन ए तीसरा संविधान संशोधन अधिनियम, ठीक है, ऑप्शन बी चालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर और चौथा संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सेवेंटी नाइन। ठीक है, प्यारे स्टूडेंटों फटाफट से जो है कमेंट करो भाई, option A B C D में से क्या होगा। जल्दी जल्दी से जो है आपको कमेंट करना है कि इसमें क्या होगा। ठीक है, जल्दी से कमेंट करिए। चलिए हम बता देते हैं बिल्कुल। ठीक है, जिन लोगों को नहीं पता वो आप आराम से देख सकते हो। ठीक है, तो इसमें आंसर है बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। ओके, चलिए याद रखना है बिल्कुल। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। ये थोड़ा सा छोटा है। ठीक है, अब इसमें आपको मिलान करना है एक तो सूची फर्स्ट और सूची सेकंड में, बिल्कुल। ठीक है, फर्स्ट से सेकंड में आपको जो है मिलान करना है, बिल्कुल हम बता देते हैं। तो चलिए हम मिलान कर लेते हैं बिल्कुल। तो ठीक है, इसमें मैं बता देता हूँ राइट आंसर क्या होगा। ओके, तो फर्स्ट में देखो ए का हो जाएगा फर्स्ट, ओके बिल्कुल राइट है, और बी का ये भी राइट है, और ये इसमें ये राइट है, इसमें ये राइट है, तो ऑप्शन ए आपका जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में निम्न में से किस अनुसूची में दल बदल कानून है? दल बदल कानून है। दूसरी अनुसूची, दसवीं अनुसूची, तीसरी अनुसूची और चौथी अनुसूची। फटाफट से जो है कमेंट करो भाई। ठीक है, दल बदल कानून कौन से संविधान की अनुसूची में है? ठीक है, भारतीय संविधान की जो कौन सी अनुसूची में दल बदल कानून है? ओके, चलिए बिल्कुल हम बता देते हैं, बिल्कुल जो है आपका है दसवीं अनुसूची, बी, ऑप्शन बी बिल्कुल आपका राइट आंसर है। ठीक है, और प्यारे स्टूडेंटों जो इस क्लास की पीडीएफ लेने के लिए आप व्हाट्सएप ग्रुप में जो ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो। तो जिन जिन को ज्वाइन होना है एक बार कमेंट भी कर देना, साथ में डिस्क्रिप्शन में अपन लिंक दे देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। ठीक है, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में शामिल संयुक्त राष्ट्र संघ सूची का विषय है। ऑप्शन ए संघ, ऑप्शन बी राज्य, ऑप्शन सी वैश्विक, ऑप्शन डी समवर्ती समवर्ती। ठीक है, फटाफट से जो है कमेंट करो क्या होगा। चलिए बिल्कुल हम बता देते हैं बिल्कुल। ठीक है, ऑप्शन सी वैश्विक, ऑप्शन सी वैश्विक। ठीक है, बिल्कुल इसमें जो होगा वैश्विक होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। ठीक है, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत व्यापारिक संगठन और सूची का विषय है। ऑप्शन ए संघ, ऑप्शन बी राज्य, ऑप्शन सी वैश्विक, ऑप्शन डी समवर्ती। ठीक है, फटाफट से प्यारे स्टूडेंटों कमेंट करो ए बी सी डी में से क्या होगा। चलिए बिल्कुल जिनको पता है वो कमेंट करो, जिन्हें नहीं पता है उनके लिए हम बता देते हैं। बिल्कुल इसमें होगा डी, ठीक है, डी समवर्ती। ठीक है, चलिए बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत भवनों एवं भूमि कर सूची का विषय है संघ, राज्य, वैश्विक, समवर्ती। ठीक है, फटाफट से जो है कमेंट करो जिनको पता है, और जिन लोगों को नहीं पता है उनके लिए हम बता देते हैं बिल्कुल। ठीक है, बिल्कुल आपका जो है आंसर होगा राज्य, ऑप्शन बी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। ओके, इनमें से किस संविधान संशोधन के द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी और पंथ निरपेक्ष अखंडता शब्दों में जोड़ा गया था? ऑप्शन ए बयालीसवां, ऑप्शन बी चौवालीसवां, ऑप्शन सी बयालीस बावनवा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ठीक है, फटाफट से जो है कमेंट करो। ओके, बिल्कुल बिल्कुल जिन स्टूडेंटों को नहीं पता है उनके लिए हम बता देते हैं। बिल्कुल इसमें होगा भाई बयालीसवां, बयालीसवां जो है संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है, समाजवादी पंथ निरपेक्ष अखंडता को शब्दों में जोड़ा गया है। ओके, बिल्कुल चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो प्यारे स्टूडेंटों आपका जो है अगला क्वेश्चन है, संविधान के लागू होने के समय निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्तावना में शामिल नहीं था? स्वतंत्रता, समानता, समाजवादी व न्याय। फटाफट से जो है इसका आंसर कमेंट करोगे, जो संविधान में लागू होने के समय निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्तावना में शामिल नहीं था। ठीक है, चलिए बिल्कुल हम बता देते हैं, आपका होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी होगा आपका समाजवादी। बिल्कुल जिन स्टूडेंटों को नहीं पता था, ठीक है, उनके लिए हम बता देते हैं, जिनको पता था वो कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। हमारे संविधान की प्रस्तावना में इनमें किसका उल्लेख नहीं किया गया है? ऑप्शन ए न्याय, ऑप्शन बी बंधुता, ऑप्शन सी प्र, पर, प्रतिष्ठा की समानता, ऑप्शन डी वयस्क मताधिकार। ठीक है, बिल्कुल चलिए बिल्कुल इसका आंसर बता देते हैं हम, वयस्क मताधिकार आपको बता दिया ऑप्शन डी। और क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। ठीक है, आगे का जो क्वेश्चन है आपको नेक्स्ट क्लास में अपन सॉल्व करा देंगे।